जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आप लोगों के काफी सारे क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछे जा रहे हैं कि सर यूजीसी NET के लिए कितना परसेंटेज चाहिए होता है, MA में हमारी कितनी परसेंटेज होनी चाहिए, सर p.hd करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, सर यदि हमारा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बनता है तो हम किस तरीके से टीचर बन सकते हैं, सर हमने एमएससी किया है, बीएससी किया है तो क्या हम MA कर सकते हैं। तो आज मैं आपको जितने भी आपके इस टाइप के क्वेश्चन हैं उन सब का आंसर देने वाला हूं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों बात करते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन को लेते हैं कि यदि आपको p.hd करना है तो p.hd के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। साथियों p.hd जो होती है आपकी दो तरीके से होती है, एक तो आपका गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से और एक आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटी से। गवर्नमेंट में भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और प्राइवेट तो आपकी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी होती है वहां से। यदि आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करना है तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी का अपना एंट्रेंस एग्जाम होता है, उसके बिहाफ से आप अपना p.hd कर सकते हैं। प्राइवेट यूनिवर्सिटी से कंपलसरी नहीं होता कि आपका यूजीसी NET का एग्जाम क्लियर हो तभी आप p.hd कर पाएंगे। लेकिन यदि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से p.hd करना है तो उसके लिए आपको यूजीसी NET का एग्जाम क्लियर करना होगा। यूजीसी NET का एग्जाम जब आपका क्लियर हो जाएगा उसके बाद में आप अप्लाई कर सकेंगे कि आप स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आप p.hd कर सकें। काफी सारी यूनिवर्सिटी हैं जो स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जो आपका यदि आपने यूजीसी NET का एग्जाम नहीं भी दिया है तो भी आपका जो एडमिशन है वो ले लेती है मेरिट के बेस पे, इंटरव्यू के बेस पे आपका एडमिशन हो जाता है। ये बहुत ही कम केसेस में देखा जाता है। मैक्सिमम जो प्रायोरिटी दी जाती है वो दी जाती है आपका यूजीसी NET को। तो यदि आपको गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से p.hd करना है तो आपको यूजीसी NET का एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा। इससे आगे बात करें साथियों दूसरे क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन है कि यदि हमें यूजीसी NET का एग्जाम देना है तो उसके लिए हमारी कितनी परसेंट होना अनिवार्य है। तो साथियों या आपको p.hd करनी हो या यूजीसी NET का एग्जाम देना हो, उसके लिए आपका मिनिमम MA में यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स होने अनिवार्य हैं, यानी कि कम से कम 55% मार्क्स होना अनिवार्य है। यदि आपके 55% मार्क्स हैं तो आप यूजीसी NET का भी एग्जाम दे सकते हैं और p.hd के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं साथियों, यदि आपने बीएससी किया है या फिर और कोई कोर्स किया है उसके बाद में आप MA करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप MA कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। MA के लिए ऐसा नहीं है कि आप बीए के बाद ही MA कर सकते हैं। ग्रेजुएशन में आपने कुछ भी किया है, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीबीए, बीसीए, तो आप MA कर सकते हैं। हाँ, कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जहां पर आपको क्या होता है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए होता है। अब बात करते हैं कि यदि हमारा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं है तो क्या हम टीचर बन पाएंगे या फिर नहीं बन पाएंगे। साथियों पीजीटी के लिए बहुत सारी जगह कंपलसरी है कि आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए। काफी सारी स्टेट में ऐसा है कि वहां पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं देखा जाता, यानी कि आपने ग्रेजुएशन में अलग सब्जेक्ट है और आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में अलग सब्जेक्ट है और उसके बाद में आप अपना टीजीटी और पीजीटी के लिए एलिजिबल माने जाते हैं। लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या है कि आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देखा जाता है जो आपका पीजीटी के लिए।
अब बात करें साथियों कि आप टीचर बन पाएंगे, जैसा आप, आपको बीएससी किया है आपने, उसके बाद आप MA कर रहे हैं और उसके बाद में आप टीचर बनना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप टीचर बन सकते हैं। आप उसके बाद यूजीसी नेट का एग्जाम दीजिए, कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप प्रोफेसर बन सकते हैं, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां पर ऐसा कुछ नहीं देखा जाता है। तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीजें आपको क्लियर कर दी हैं। यदि अभी भी आपको कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस तरह की इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।